जय हिंद साथियों, नमस्कार एक बार फिर से आप सभी का अपने YouTube channel U P R T O U Prayagraj में स्वागत है। साथियों, आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि जो आपका असाइनमेंट पेपर साथियों, असाइनमेंट पेपर का जो आपका लास्ट डेट है साथियों, उससे रिलेटेड अभी कोई भी अपडेट, कोई भी सूचना जो है UPRTOU की ऑफिशियल वेबसाइट पर नहीं जारी किया गया है। बाकी साथियों हम आपको बता दें, सबसे पहला काम आपको यही करना होता है कि आपने जिस भी एच डी सेंटर से एडमिशन लिया है, सबसे पहले आप अपने एच डी सेंटर से संपर्क करें, अपने एच डी सेंटर पर आप बात करें। वहाँ पे बात करेंगे तो वो आपको बताएंगे कि अपना असाइनमेंट कब तक जमा कर सकते हैं, कब तक आपका डेट है। बाकी साथियों UPRTOU की ऑफिशियल वेबसाइट पर जो अपडेट जो है, यहाँ पे जो डेट जारी किया जाता है उसकी जानकारी हम आपको यहाँ पे देते रहते हैं, ठीक है। और बाकी जो असाइनमेंट रिलेटेड और भी जानकारी के लिए आप सबसे पहले अपने एच डी सेंटर से बात करें। यदि वहाँ से आपको उसका सोल्यूशन नहीं मिलता है, वहाँ से आपको उसका जवाब नहीं मिलता साथियों, तो आप हमें कमेंट करें, हम आपका जवाब आप तक जरूर पहुँचाएंगे। बाकी साथियों जो आपका असाइनमेंट का लास्ट डेट है वह इकतीस मार्च क्या था, जो आपका एकेडमिक कैलेंडर होता है, एकेडमिक कैलेंडर के अनुसार आपका इकतीस मार्च जो है लास्ट डेट था। बाकी आपका डेट जो है मई जून में होने वाला है, आपका जो एग्जाम होने वाला साथियों वह मई जून में होने वाला है। तो मई जून जो आपका एग्जाम होगा, एग्जाम से लगभग बीस से लेकर जो है पंद्रह से लेकर बीस दिन पहले आप क्या कर पाएंगे, आप अपना असाइनमेंट जो है अपने एच डी सेंटर पर जमा कर पाएंगे। उससे रिलेटेड जल्द ही अपडेट आ जाएगा और जैसे ही अपडेट आएगा उसकी सूचना हम तुरंत आप तक पहुंचा देंगे। बाकी साथियों आपके जो असाइनमेंट पेपर होते हैं उसमें आपके किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कितने नंबर के आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसकी जानकारी हम आपको यहाँ पे बताते हैं। देखिए जो आपका साथियों असाइनमेंट पेपर होता है कुछ इस प्रकार से आपका असाइनमेंट पेपर होता है। यहाँ देखिए हमारे पास एक विषय है इकोनॉमिक्स और यानी अर्थशास्त्र, जो आपका एम ए से रिलेटेड है, ठीक है। इसमें आपके दो टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ पर देखिए आपको नोट में दिया गया है कि प्रश्न पत्र में आपके दो खंड होते हैं। कितने होते हैं? जो आपका असाइनमेंट पेपर होता है उसमें आपके दो खंड होते हैं, ठीक है। और प्रत्येक खंड के सभी प्रश्न को क्या करना होता है, आपको हल करना होता है, यानी सभी प्रश्न आपके अनिवार्य होते हैं। और खंड आ से आपके दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होते हैं, खंड आ के आपके जो है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होते हैं। और जो आपके दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे जाते हैं वो केवल आपके तीन ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, जिनके उत्तर आपको देखिए आठ सौ से लेकर एक हज़ार शब्दों में लिखना होता है। और खंड बाद साथियों आपके लघुत्तरीय प्रश्न होते हैं, लघुत्तरीय मतलब शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, जिनके उत्तर आपको दो सौ से लेकर तीन सौ शब्दों में साथियों आपको लिखना होता है, ठीक है। और प्रत्येक प्रश्न के अंक जो है उसके सम्मुख क्या होते हैं, अंकित होते हैं, यानी दिए हुए होते हैं। तो जो आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन होते हैं वो तीन आपके पूछे जाते हैं, और जो आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन होते हैं वो आपके छः होते हैं, यानी टोटल आपके नौ क्वेश्चन आपका एक असाइनमेंट पेपर में पूछा जाता है। और एक असाइनमेंट पेपर जो होता है साथियों वो आपका तीस नंबर का होता है। तो यदि आप सही ढंग से, अच्छे ढंग से अपना असाइनमेंट जो तैयार कर कर अपने एच डी सेंटर में जमा करते हैं तो आप तीस में से कम से कम साथियों आप सत्ताईस अट्ठाईस नंबर क्या कर पाएंगे, प्राप्त जरूर कर पाएंगे यदि आप सही ढंग से लिखते हैं। तो आपको लिखना क्या होता है, सबसे पहले आपको प्रश्न लिखना होता है। ऊपर असाइनमेंट कॉपी में सबसे पहले आपको प्रश्न डालना होता है, प्रश्न के नीचे आपको उसका उत्तर जो है क्या करना होता है, टाइप करना होता है, लिखना होता है। और हेडिंग और बहुत ही आपको मोटी पेन से लिखनी होती है। हेडिंग जो आपको डालिए वो अपनी मोटी पेन से डालें ताकि आपको अच्छे नंबर मिले। और जो आपके क्वेश्चन होते हैं, देखिए कुछ इस प्रकार के आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे पूछा गया कि राष्ट्रीय आय से संबंधित विभिन्न धाराओं की क्या कीजिए, व्याख्या कीजिए, ठीक है। इसी टाइप के आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं लॉन्ग आंसर टाइप में, और शॉर्ट आंसर टाइप में आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि I S L M फलन से आप क्या समझते हैं, इसका आप केवल डेफिनेशन लिख देंगे तो भी आपका नंबर पक्का हो जाएगा। मौद्रिक नीति के अस्त्र बताइए, इसका भी आप डेफिनेशन लिख देंगे तो आपका आंसर पक्का हो जाएगा, ठीक है। तो हमें उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा कि जो आपके असाइनमेंट पेपर होते हैं उसमें आपके कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कितने शब्दों में आपको उसके आंसर लिखने होते हैं। बाकी असाइनमेंट से रिलेटेड कोई भी अपडेट UPRTOU prayagraj यूनिवर्सिटी द्वारा जो जारी किया जाता है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर, तो उसकी जानकारी साथियों आप तक जरूर पहुंचा देंगे। फिलहाल साथियों इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।